नमस्कार दोस्तों, मैं सत्येंद्र तोमर स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Examania में। चलिए तो आज मैं आपको ये बताने वाला हूं कि UPSC आईएएस के लिए और इसके अलावा जितने भी state pcs के एग्जाम होते हैं उनके लिए आपको कौन-कौन सी ncert पढ़नी है। उसमें बहुत सारी चीज़ें रहती हैं कि स्टूडेंट कहते हैं कि जो है सिक्स से ट्वेल्थ तक की जो ncert है वो सारी की सारी ncert पढ़नी है कि नहीं पढ़नी है, सर बताइए हमें, थोड़ा सा गाइड करिए। तो उसी चीज़ के लिए मैं आज एक वीडियो लेकर आया हूं और जिसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि कौन-कौन सी ncert ऐसी हैं जो आपको पढ़नी है। इनके अलावा आपको एक सिंगल ncert नहीं पढ़नी है। जिन जिन किताबों के बारे में मैं आपको बताऊंगा वही किताबें पढ़नी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे पॉलिटी से। तो सबसे पहले पॉलिटी की आपको ये वाली किताब पढ़नी है और ये आपको दिख रहा होगा राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक सिद्धांत या पॉलिटिकल थ्योरी की जो किताब है, और ये कक्षा ग्यारह के लिए ncert की किताब आती है। ये किताब देख लीजिए आप लोग, ncert की किताब है कक्षा ग्यारह के लिए और राजनीतिक सिद्धांत या पॉलिटिकल थ्योरी नाम से किताब आती है। काफी शानदार किताब है, ये किताब आपको पढ़नी है। इसके अलावा कक्षा ग्यारह के लिए ही ncert की एक और किताब आती है। इस किताब का नाम है आपका भारत का सिद्धांत, सिद्धांत और व्यवहार, यानी इसको हम कह सकते हैं कि constitution of India, political theory and behaviour. ये जो किताब है आपकी, इस ये ग्यारह कक्षा ग्यारह की किताब है ये भी आपकी, और इसे आप ले सकते हैं, बहुत शानदार किताब है। इसके अलावा राजनीति विज्ञान की एक और किताब है जिसका नाम है समकालीन विश्व राजनीति। ये समकालीन विश्व राजनीति जो है ये आपको इंटरनेशनल जो रिलेशन वाला टॉपिक होता है, आईआर वाला टॉपिक, उसके लिए काफी फायदेमंद होती है। और ये किताब जो है वो आपकी कक्षा बारह के लिए है, ncert की किताब है। इस किताब को आप पढ़ सकते हैं, बहुत शानदार किताब है, आप देख सकते हैं इसको, समकालीन विश्व राजनीति, ठीक है। इसके अलावा राजनीति विज्ञान की एक किताब और है जिसे आप जो है पढ़ सकते हैं, स्वतंत्र भारत में राजनीति। स्वतंत्र भारत में राजनीति की जो किताब है वो काफी शानदार किताब है। कैसे कैसे हमारा संविधान बना, क्या क्या चीजें हुई, वो सारी की सारी चीजें इसमें बताई गई हैं। और भारत जब आजाद हुआ तो आजादी के बाद किस तरीके से राजनीतिक जो विचारधाराओं का विकास हुआ, क्या क्या स्टेप जो है वो लिए गए, वो सारे के सारे इसमें बताए गए हैं। काफी बेहतरीन किताब है। ये चार किताबें ऐसी हैं जो आपको पॉलिटिकल साइंस के लिए पढ़नी है। ये कम से कम चार किताबें तो आपको पढ़नी ही है, ये ध्यान रखिएगा। फिर हम आते हैं अर्थशास्त्र पर। अर्थशास्त्र की सबसे पहले आपको किताब पढ़नी है क्लास नौ की, क्लास नाइन्थ के लिए क्लास किताब है ये, और इकोनॉमी, अर्थशास्त्र, और ये काफी बेहतरीन किताब है, काफी पतली किताब है, अगर आप चाहें तो इसको एक दिन में पूरा पढ़ सकते हैं, पूरा पढ़ सकते हैं। इसमें क्या-क्या चीजें होती हैं, बीएमआई क्या होता है, बॉडी मास इंडेक्स क्या होता है, वो सारी चीजें इसमें बताई गई हैं काफी बेहतरीन तरीके से, ठीक है। अर्थशास्त्र की एक किताब हो गई। अर्थशास्त्र की जो दूसरी किताब है वो ये वाली है, समष्टि अर्थशास्त्र एक परिचय। समष्टि अर्थशास्त्र एक परिचय क्लास ट्वेल्थ के लिए किताब है, ये NCERT की किताब है जिसको आप पढ़ सकते हैं, काफी बेहतरीन किताब जो है मानी जाती है, ठीक है। इसके अलावा NCERT की एक किताब और है जो आपकी क्लास टेंथ के लिए है, और क्लास टेंथ के लिए जो किताब है आर्थिक विकास की समझ, आर्थिक विकास की समझ काफी बेहतरीन किताब है, इस किताब को आप पढ़ सकते हैं। और अगर आप इन तीन किताब को इकोनॉमी में पढ़ लेते हैं तो मुझे लगता है कि इकोनॉमी की जो आपकी बेसिक समझ है वो बेसिक समझ काफी बेहतरीन बन जाएगी। इसके अलावा अब हम आते हैं भूगोल पर। तो भूगोल की पहली किताब आपको पढ़नी है सामाजिक विज्ञान समकालीन भारत टू, समकालीन भारत टू क्लास टेंथ के लिए है, ये भूगोल की किताब है। इसके अलावा आपको भूगोल की एक किताब पढ़नी है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत क्लास इलेवेंथ के लिए NCERT की किताब है, देख सकते हैं आप इसको। ये किताब जो है क्लास इलेवेंथ के लिए भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत की किताब है। इसके अलावा एक किताब और है आपकी, ये भी क्लास इलेवेंथ के लिए है, भारत भौतिक पर्यावरण, यानी जो फिजिकल ज्योग्राफी है उस फिजिकल ज्योग्राफी के बारे में इसमें बताया गया है, काफी बेहतरीन तरीके से NCERT की मानी हुई किताब है ये। किसी भी जो है जनरल स्टोर पे आपको मिल जाएगी, कहीं भी जो है आप स्टेशनरी वाली किताब जो दुकान है उससे खरीद सकते हैं। इसके अलावा क्लास सेवेंथ की एक भूगोल की किताब है सामाजिक विज्ञान हमारा पर्यावरण, अवर एनवायरनमेंट जो बुक है ये क्लास सेवन्थ के लिए काफी बेहतरीन किताब है, इसको आप पढ़ सकते हैं। तो आपकी भूगोल की आपकी कितनी किताबें हो गई, तो भूगोल की किताबें हो गई अब तक आपकी चार। इसके अलावा पांचवी जो भूगोल की किताब है वो है आपकी सामाजिक विज्ञान समकालीन भारत एक, पहले भारत दो मैंने पहले बता दी थी, ये भारत एक है, ठीक है। और इसमें ये क्लास नाइन्थ के लिए है, तो काफी बेहतरीन किताब है, NCERT की किताब है। इसके अलावा एक भूगोल की किताब और है, ये भी आपको पढ़ लेनी है, ये है आपकी क्लास एट्थ के लिए सामाजिक विज्ञान संसाधन एवं विकास, ठीक है। और ये किताब जो है ये भी आपको पढ़नी है, संसाधन एवं विकास वाली के जो क्या-क्या रिसोर्सेज हैं और कैसे कैसे जो है डेवलपमेंट उन रिसोर्स के माध्यम से हो सकता है। इसके अलावा इतिहास के लिए केवल आपको दो ही NCERT पढ़नी है, इतिहास के लिए केवल दो। एक आपका समकालीन विश्व इतिहास यानी वर्ल्ड हिस्ट्री, वर्ल्ड हिस्ट्री जो है वो क्लास ट्वेल्थ के लिए ये किताब है वर्ल्ड हिस्ट्री की, और <clears throat> इसका भाग एक और भाग दो जो है वो आपका दिया गया है इसी में।
समकालीन विश्व इतिहास की किताब है ये, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आधुनिक भारत के लिए ये किताब है, कक्षा बारह के लिए इतिहास की पाठ्य पुस्तक है, NCERT है, ये भी विपिन चंद्रा पर आधारित है। अगर आप देखें तो इसमें इसके लेखक जो है यहाँ पर बताए गए हैं विपिन चंद्र। तो ये किताबें अगर आप पढ़ लेते हैं तो आपका जितना भी बेसिक होगा वो बेसिक क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल एकदम क्लियर हो जाएगा बेसिक। प्रीलिम्स में आप बेहतरीन तरीके से क्वेश्चंस को अटेंड करने की स्थिति में रहेंगे अगर ये सारी किताबें आप पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो ये तो बेसिक के लिए है, बेसिक के लिए इतना तो आपको पढ़ना ही है। जब आप किसी कोचिंग में एडमिशन लें, जैसे मान लो आप चाहते हैं कि हम संस्कृति आईएएस में एडमिशन लें, या संस्कृति आईएएस में एडमिशन लेने लायक अगर पैसे नहीं हो तो मेरे पास भी आकर पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं भी जो है यानी आपको उस स्टेज तक पहुंचा पहुंचा सकता हूं, मिनिमम रिसोर्स में मैक्सिमम आउटपुट आपको निकाल के दे सकता हूं। तो वहां पर आप पाएंगे कि ये जितनी भी किताबें हैं, इन किताबों को पढ़ना जरूरी है। इसके अलावा अगर आपको फाइनल सिलेक्शन लेना है तो उसके लिए भी कई सारी किताबें आपको पढ़नी पड़ेंगी। देखो पढ़ना तो पड़ेगा, UPSC है, UPSC के लिए पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप चार किताबें पढ़ के UPSC निकाल लें। हर सब्जेक्ट के लिए पतली पतली किताबें होती हैं। ये जो किताबें मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये किताबें क्या हैं, एक एक दिन में अगर आप चाहो, एक दिन नहीं तो दो दिन मान लो मैक्सिमम, दो दो दिन में इनको पढ़ लो आराम से। काफी बिल्कुल इजी लैंग्वेज में दी गई होती हैं। इजी लैंग्वेज जो है वो आप अगर पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यार ये तो बिल्कुल जीवन पर आधारित घटनाएं हैं और इन घटनाओं को देखते हुए कहीं भी ऐसा नहीं लग रहा है कि समझ समझ में नहीं आ रहा है। तो आप इन सारी किताबों को पढ़ें बेहतरीन तरीके से। NCERT आप अगर सिक्स 6 to 12th अगर आप सारी किताबों को पढ़ेंगे तो कोई फायदा नहीं है, केवल यही किताब पढ़नी है, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। चलिए, thank you, thank you very much.